Hello friends, welcome back to my channel. I am Manoj Kumar और दोस्तों बात करते हैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक की, और टॉपिक मेरा वही है जो लास्ट वीडियो में मैंने आपको लैब सेशन के लिए अधूरा छोड़ दिया। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए कंटिन्यू करते हैं। थोड़ा सा ओवरव्यू देता हूँ क्या डिस्कशन कर रहे हैं। जो मेरे भाई लोग इसी वीडियो को या इसी सेशन से मेरे साथ जुड़े हैं तो उनको थोड़ा सा ओवरव्यू देता हूँ। दोस्तों अभी तक बात की थी हमने क्या, हमने बात की थी कि क्या मेरे XSLT constructor होते हैं वो कहाँ पर होते हैं, किस तरीके से उनको इनेबल करते हैं, किस तरीके से डिसेबल करते हैं और कहाँ से उनको व्यू करते हैं, कौन-कौन से Flow Control के ऑप्शंस अवेलेबल है और कौन-कौन से आउट वाले ऑप्शंस अवेलेबल है। अभी तक हमने ये बात की है। आज के सेशन में हम इन सारी चीजों को यूज करके देखेंगे डिफरेंट तरीके से। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों लास्ट वाले सेशन में मैंने आपको ये X X X S L T constructor नाम का एक integration, किस टाइप का integration है, ऐप ड्रिवन टाइप का integration है, जिसमें मैंने एक रेस्ट एपीआई के थ्रू या रेस्ट अपने एडेप्टर के थ्रू एक integration बनाया, जहां पर लेफ्ट में, लेफ्ट में मैंने यहां से दो वैल्यूज एज ए इनपुट मैंने पिछली बार डाली थी। एक बार आपको ओवरव्यू दिखाता हूं। ये मेरा एक बेसिक सा रेस्ट वाला कनेक्शन मैंने यूज किया था। नेक्स्ट किया था गेट मेथड, मेथड ऑपरेशन, मैंने मैथ ऑपरेशन नाम दिया था। यहाँ पे बनाए थे दो पैरामीटर और आज बना रहा हूं दोस्तों एक और पैरामीटर जिसका नाम है ऑपरेशन। ऑपरेशन नाम का, इसको देते हैं दोस्तों स्ट्रिंग टाइप का, स्ट्रिंग। आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट करता हूं, नेक्स्ट करता हूं। यहां पर रेस्पॉन्स में जेसन सेलेक्ट किया था, रेस्पॉन्स का टाइप बताया था, क्या रेस्पॉन्स में चाहते हो, उसका बेसिक फॉर्मेट दिया था। नेक्स्ट किया और डन कर दिया। लास्ट सेशन में हमने दो पैरामीटर बनाए थे, आज हमने अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से तीन पैरामीटर बनाए। रिक्वायरमेंट कुछ भी हो सकती है, अलग तरीके की हो सकती है। अभी लेके चलता हूं कहां दोस्तों, मैपिंग के अंदर। क्यों? अब integration मेरा बन गया है, बारी आती है मैपिंग की। मैपिंग के अंदर बिना टाइम वेस्ट किए XSLT फंक्शंस को जो है, कंस्ट्रक्टर को जो है इनेबल कर लेते हैं। अभी नहीं दिख रहे, इस पर क्लिक करूंगा तो वो दिखने शुरू हो जाते हैं। क्या लिखा हुआ है, Flow Control लिखा हुआ है। तो सबसे पहले Flow Control में यूज करेंगे हम किसको, चूज को। चूज मतलब, चूज मतलब CASE. अब CASE किस तरीके का हो सकता है दोस्तों, लेफ्ट में इनपुट क्या आ रहे हैं मेरी एपीआई के अंदर, मेरे मैपर के अंदर इनपुट क्या आ रहे हैं वो ये ये हैं। तो आने वाले इनपुट को output में भेजने से पहले मैपर कैनवास के अंदर हमें बाय यूजिंग XSL constructor कुछ अपने लॉजिक्स लगाने हैं, ठीक है। यही आज का एजेंडा है। तो क्या एजेंडा, क्या अपना यूज CASE बन सकता है? यूज CASE ये बन सकता है कि CASE को मैं यूज करूं और ऑपरेशन से ये डिसाइड करूं कि भाई कब एडिशन करना है, कब मल्टीप्लिकेशन करना है, कब डिलीट करना है, सॉरी डिलीट कर, कब डिवीजन करना है, कब सब्ट्रैक्शन करना है, कब कुछ और करना है। मतलब ऑपरेशन से मैं डिसाइड करूं और उसके बाद मैं अपना काम करूं। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए कहां चलते हैं, किस में रिवर्ट करना है, मुझे रिवर्ट करना है output वैल्यू इज, यही मेरा रेस्पॉन्स है। output वैल्यू के अंदर ही मुझे रिटर्न करनी है। तो मैं क्या करूंगा, चूज को ड्रैग एंड ड्रॉप करूंगा output वैल्यू के ऊपर। जैसे ही लेके जाता हूं सिस्टम मुझे एक नोटिफिकेशन देता है कि भैया आप ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं कर सकते। अब क्यों नहीं कर सकता? वो कहता है पहले टारगेट नोड के लिए क्रिएट करो। अब ये टारगेट नोड क्या है? टारगेट नोड कुछ नहीं है दोस्तों। जब हम कोई भी मैपिंग किधर से भी किधर क्रिएट करते हैं, लेट्स एग्जांपल के तौर पर देखिए मैं अपने नंबर वन को यहाँ पे करता हूँ, तो इस CASE में जो ये एक लाइन जो ड्रॉ हुई है, ये लाइन जो ड्रॉ हुई है, ये एक नीचे एक्सप्रेशन लिखती है। अगर नीचे देखोगे तो ये एक एक्सप्रेशन लिखती है। इसी एक्सप्रेशन को पढ़ के मेरा OIC या मेरा मैपर समझता है कि उसको करना क्या है। इसी को बोलते हैं, नीचे वाले इस चीज को बोलते हैं दोस्तों क्या, टारगेट नोड। ये मेरी टारगेट नोड है। तो इसको राइट क्लिक करके अभी डिलीट कर रहा हूं, डिलीट टारगेट नोड, डिलीट हो गया। तो राइट क्लिक करूंगा, क्या करने वाला हूं कि output में वैल्यू कब जाए, कब जाए, जब चूज का मैं एक CASE यहां पर लिख दूं। तो राइट क्लिक कर रहा हूं, क्रिएट टारगेट नोड कर रहा हूं, कर दिया। अब यहां पर क्या करता हूं, चूज को ऐसे लेके आता हूं। आप गौर करके देखो, जब मैं लेके आता हूं तो इस तरीके का ट्रायंगल सा जो आपको दिख रहा है ग्रीन कलर का दोस्तों, ये जो ग्रीन कलर का ट्रायंगल सा दिख रहा है, इस ट्रायंगल पर मुझे अपने चूज को छोड़ देना है। यही चीज इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको समझा रहा हूं। इजीली XSL constructor use में नहीं आएंगे अगर आप ये चीज नहीं देखोगे। देख रहे हो ये ग्रीन सा जो बन जा रहा है बार बार, ये ग्रीन जो बन जा रहा है, ये वाला यहां ड्रॉप कर दिया। छोड़ने के बाद क्या हुआ, चूज मेरा बन गया। अब CASE बन गया। CASE में हमेशा क्या लिखता हूं, CASE में हमेशा लिखता हूं case when condition is this, when case में WHEN लिखता हूं कि कंडीशन मेरी क्या है, और देन में क्या लिखता हूं, देन में लिखता हूं कि क्या output होने वाला है, उसमें क्या रिवर्ट करना चाहता हूं। तो मैंने अभी चूज लिखा है CASE, तो WHEN और यूज करते हैं, WHEN को पकड़ते हैं, चूज के नीचे लाएंगे, चूज के नीचे लाएंगे इस तरीके से। ग्रीन ग्रीन आ गया दोस्तों, ये एक एरो की बन गई, ड्रॉप कर देंगे, WHEN आ गया, WHEN का टारगेट नोड नीचे दिख रहा है। तो मैं क्या बोलूंगा सिस्टम को, बोलता हूं जब मेरा ऑपरेशन, ऑपरेशन को ड्रैग एंड ड्रॉप किया, इक्वल टू सिंगल कोट के अंदर दे रहा हूं ऐड हो, और इसको यहां से सेव कर देते हैं, ठीक है। अब मैंने सिस्टम को बताया कि जब मेरा चूज में पहली कंडीशन है कि अगर ऑपरेशन ऐड हो, WHEN में क्या वैल्यू रिटर्न होगी, VALUE OF क्या वैल्यू रिटर्न हो जब मेरा ऐड हो, टारगेट नोड से वन को उठा के लाए, पहला नंबर, इसको यहां प्लस किया, दूसरा नंबर, और ये सेव किया। सिस्टम को पहली कंडीशन पता लग गई दोस्तों कि जब मेरा WHEN में क्या होगा, एडिशन की स्ट्रिंग होगी, ऐड लिखा होगा, ऐड, तब मुझे ऐड रिटर्न करना है वैल्यू में, और वैल्यू कहाँ चली जाएगी, सीधे चली जाएगी आउट वैल्यू इसके अंदर। क्यों? क्योंकि उसी के ट्री के अंदर है। पहला काम हो गया, ये तो एडिशन का हुआ। मैं चाहता हूं मल्टीप्लीकेशन हो, फिर क्या हो, तो भाई मल्टीप्लीकेशन के लिए भी कर लेते हैं। एक और WHEN कंडीशन डालते हैं। WHEN कंडीशन कहाँ डलेगी, अभी भी चूज के नीचे ही डलेगी। एक और WHEN लगाया, WHEN में क्या है, मैं फिर से बोलता हूं ऑपरेशन को कि भैया अब की अगर मल्टीपल हो, सिंगल कोट में एम यू एल लिख दिया, मल्टीप्लीकेशन लिख के आए, सेव कर दिया दोस्तों, सेव कर दिया, तो क्या वैल्यू जानी चाहिए, VALUE OF करता हूं, इसके नीचे वैल्यू क्या, क्या वैल्यू करूं मल्टीप्लाई में, number one star number two, save करा दिया। दो वैल्यूज हो गई। डिवीजन करना चाहता हूं डिवीजन का भी लिख सकता हूं, सब्ट्रैक्शन करना चाहता हूं सब्ट्रैक्शन का भी लिख सकता हूं। अब अगर कुछ भी नहीं करना चाहता हूं, कंडीशन ये हो तो ये हो जाए, कंडीशन ये हो तो ये हो जाए, OTHERWISE, OTHERWISE भी लिख देते हैं भाई, OTHERWISE लिख देते हैं चूज के नीचे कि कुछ भी ना हो भाई, कुछ भी ना हो तो मैं क्या करूंगा, तो क्या वैल्यू रिटर्न करवाने चाह रहा हूं, OTHERWISE में VALUE OF OTHERWISE की वैल्यू लिख देता हूं कि भैया डिवाइड मल्टीप्लाई डिवाइड सब्ट्रैक्ट कराए थे, नंबर टू माइनस नंबर वन, मतलब जब कुछ भी नहीं कराएंगे तब माइनस होके वैल्यू रिटर्न होगी। तो ये आपको क्या क्या समझ में आ गया, वैल्यू समझ में आ गया, WHEN समझ में आ गया, OTHERWISE समझ में आ गया, चूज समझ में आ गया, ठीक है। एक बार इसको टेस्ट करते हैं। टेस्ट करने के बाद, और टेस्ट करने के लिए मैंने हमेशा बताया पूरे integration को क्लोज करके बाहर जाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों, ठीक है। आप क्या कर सकते हो, यहीं से testing पर जा सकते हो, testing.
और testing में आने से पहले हम वैलिडेट कर लेते हैं दोस्तों, हमेशा ये ध्यान रखें वैलिडेट करते हैं सो that जो भी कुछ चेंज आपने किया है लेटेस्ट इंपैक्ट वो चेंज आ जाए। आप चलते हैं टेस्ट पर। टेस्ट पर जाने के बाद जो पीछे कोड या जो मैपिंग सब करके आए उसके हिसाब से अपना कोड जनरेट कर लेते हैं। जनरेट इनपुट्स, जनरेट इनपुट्स हो गया। जनरेट इनपुट्स कई बार, बहुत बार दो से तीन पेलोड भी भेजता है, आप इनको हटा दीजिए। देखिए एक पेलोड ये है और एक पेलोड आपका ये है, तो क्या करेंगे, मैं इस एक्सएमएल में से ये पेलोड एक हटा दिया। हर चीज डबल है। नंबर वन, नंबर वन भी देखिए दो बार आया हुआ है, ये हटा दिया। नंबर टू भी दो बार आया हुआ है, जबकि हमने तो एक एक वैल्यूज बनाई है और ऑपरेशन भी हमने एक ही बार बनाया है। तो ये अब मेरी वो चीजें हैं जो मैंने एज ए पैरामीटर अपने सिस्टम पर भेजी। तो नंबर वन में मैं भेज देता हूँ लेट से हंड्रेड वैल्यू, नंबर टू में मैं भेज देता हूँ लेट से फोर वैल्यू, या फोर हंड्रेड कर देते हैं या फोर्टी कर देते हैं, सो that मुझे समझ में आए। इसको कर देते हैं टेन, ठीक है, टेन है और फोर्टी है। ऑपरेशन देके देखते हैं ऐड, मैंने ऐड के लिए क्या दिया है, SWITCH CASE दिया है। ऐड करता हूँ, एग्जीक्यूट करता हूँ, टेन और फोर्टी ऐड कर रहा हूँ तो कितना आ गया, अरे बाबा कहाँ गया, फिफ्टी। थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ दोस्तों। टेन वैल्यू थी, फोर्टी वैल्यू थी, एडिशन का ऑपरेशन दिया, फिफ्टी आ गया। और क्या किया था, मल्टीप्लाई के लिए लिखा था एम यू एल, मल्टीप्लाई के लिए करके देखते हैं, मल्टीप्लाई के लिए फोर हंड्रेड आ गया। और अब मैं कुछ नहीं देता हूं, चाहे तो इसको ब्लैंक छोड़ दूं या ए बी सी दे दूं, जिसके लिए मैंने कुछ भी नहीं किया है, तो थर्ड वाला OTHERWISE वाला मेरा XSLT constructor work करेगा। एग्जीक्यूट करता हूं, माइनस हो जाएगा, थर्टी आना चाहिए, थर्टी आ गया। तो होपफुली दोस्तों यहां पर टॉगल की से वापस जाता हूं और इसको जूम इन कर लेता हूं और यहाँ पे आ गया मैं, और ये XSLT functions को बंद करूंगा तो देखिए थोड़ा सा चेंज हो जाएगा इस तरीके से। अब आपको बस वैल्यूज दिखाई देंगी, क्या वैल्यूज रिटर्न हो रही है। इसके पीछे XSLT constructor ने क्या किया है वो केवल तब दिखाई देगा जब आप इस पर क्लिक करोगे। आप क्लिक करके एक्सपेंड करोगे तो SWITCH CASE वगैरह सब कुछ आपको दिखाई देगा। तो दोस्तों किस तरीके से जो XSLT constructor के अंदर क्या-क्या देख लिया हमने, चूज देख लिया, OTHERWISE देख लिया, WHEN देख लिया एंड वैल्यू देख लिया। आगे के सेशंस जरूर देखिएगा जहां पे इसी वाले integration पे मैं आपको दिखाऊंगा और भी कई सारी चीजें बाय यूजिंग XXL constructor. तो होपफुली ये सेशन आपके काम करा होगा, आपको समझ में आया होगा। बहुत सारी चीजें हैं जो आप XXL constructor के थ्रू कर सकते हो, डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट पर, आपके बिजनेस के यूज केस पर। तो होपफुली दोस्तों ये सेशन नॉलेज से भरा रहा होगा, इसने आपकी नॉलेज जरूर से जरूर इनहेंस की होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, केवल तभी जब सच में दिल से आवाज आए कि हाँ आपने जेन्युइनली यहाँ से कुछ लर्न किया।
अपने कमेंट, अपने सजेशन, अपनी रिक्वायरमेंट अपने भाई से इसी तरीके से शेयर करते रहिए। फिर से मुलाकात होगी एक नए सेशन में, नए वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। Thank you so much.